वीडियो लाइक जरूर कर लिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरण सब्सक्राइब कर लिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहें जिसमें आज हम पहला टॉपिक यानि की भारत की जनगर्णा देख लेवाले हैं ये टॉपिक की लिस्ट मैंने आपको बताई थी कि कौन-कौन से टॉपिक मिसलीनियस में पढ़ने हैं तो यहाँ पर हम देखेंगे आज भारत की जनगर्णा 2011 की Census of India 2011 और इसके जो तत्य हैं ये काफी एक बड़ा टॉपिक है जिसको आप दो से तीन पार्ट में देखेंगे तो यहाँ पर आज हम भारत की जनगर्णा के आकड़े देखने वाले हैं चले शुरू करते हैं तो अगर बात करें संपूर्ण जनसंख्या की तो संपूर्ण जनसंख्या में ग्रामेड जनसंख्या भी आएगी सहरी भी आएगी कुल व्यक्ति कितने हैं 2011 के अनुसार 121 करोड भारत में कुल व्यक्ति हैं जिसमें ग्रामेड हो जाएंगे 83 करोड के आसपास और 37 करोड के आसपास हो जाएंगे क्या सहरी व्यक्ति हो जाएंगे तो ये पूरी जनसंग क्या है अगर प्रतिशत में देखें तो 68.9% के करीब ग्रामीन छेतर में लोग निवास करते हैं और 31.1% सहरी जनसंग क्या है इसके बाद अगर पुरुस देखें तो पुरुस 62 करोड के आसपास हो जाएंगे और इसमें भी अगर पुरुस में भी ग्रामीन देखें तो ग्रामीन पुरुस है 42 करोड के आसपास बांकि 19 करोड के आसपास लग भग सहरी पुरुस हो जाएंगे इसके अलावा अगर बात करते हैं महिलाओं की तो महलाएं हो जाएंगे 58 करोड के आसपास जिसमें 40 करोड ग्रामीड महलाएं हो और 18 करोड के लगभग हो जाएंगी सहरी महलाएं अब यहाँ पर आप देख रहे हों कि जैसे की 68% ग्रामीड जनसंक्या है तो पुरुस में भी ग्रामीड में जादा है और महिलाएं भी ग्रामीड में जादा है यह परसेंट में 68.6 है यहां 31.4 है लगभग 31 प्रतिशती है और अगर यहां महिलाओं का अनुपात देखें तो यहाँ पर जो 10 की जन संक्या ब्रतिशती है कुल 18 करोर के करीबड़ी और इसमें 91 करोर ग्रामीड नब्बे करोर सहरी सबसे जादा ततते जो है एग्जाम में पुछा गया है कि 10 की जन संह क्या ब्रदि प्रतिशत में कितनी हुई तो 17 winners शेचार प्रतिशत हैकर तो 17 winners 7 याद रख लिए कि उससे भी कम बन जाएगा अगर ग्रामी छेतर में देखी तो 12.13 प्रतिशत की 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 प्र प्रतिशत में और लिंगानुपाद भी कई बार एक्जाम में पुछा गया है तो 949 ग्रामी छेत्र में हो 929 सहरी चेत्र का यह 949 पूछा गया एक्जाम में इसके बाद जीरो से 6 आई उसमू की जन संक्या देख लीजिए तो जीरो से 6 साल तक के जो बच्चे हैं उनकी कुल जघन संक्या किति है 2011 की जनकरणा के अंसर 16 करोर और इसमें लगभग 12 करोड ग्रामीर करोड सहरी चेत्र में है और 3% 7 पृतिशत में जादा है 14 फ्रतिशत में 11,05 पृतिशत में पृतिशत में तो पुरूत जन संक्या रगभग इतनी हो जाएगी 13 पृतिशत है कहां कर कुल व्यक्तियों के 11,6 प्रितिशत और लगबग यही आसपास में दिया गया है कुल जनसंख्या के प्रितिशत महिलाओं का भी कुल में 13,4 है सहरी छेतर में 11,3 है और ग्रामी छेतर में 14,3 है तो लगबग एक साही है थोड़ा बहुत अंतर है तो 11,14 और 13 यही अनुपात य हियाद रख लें लिंगानुपात जरूर याद रखें 06 साल तक के आयू समुक लिंगानुपात 919 है ग्रामी छेतर में 923 है और सहरी छेतर में 905 है मतलब सहरों में जो लिंगानुपात आप देख रहे हैं वो कम है ठीक है ना इसके बाद यहां पर दिया गया है कि कुल जो साक्षर्ट दर तो पुछीं जयी कई बार पुची टा में ने हैं तो तेहत्र प्रतिशत साक्षर्टा आप सहरी छेतर साक्षर्ट में ज्यादा करते सास च्छेतर में और ग्रामी छेत में यही हो जाएगी कम है 57.9% और सहरी छेत में 79.1% है और अगर नंबर्स में देखना है तो यह इस प्रकार से आप देख सकते हैं इसके बाद अनुसुचित जाती की यानि कि जो सिड्यूल कास्ट है उनकी संपूर्जन संक्या देखिए तो कुल 20 करोड के आसपास सिड्यूल कास्ट भारत में रहती है दोचर 11 के कोटिंग जिसे 15 करोड ग्रामी छेत में है 47 करोड सहरी छेत में है सहरों में जाना है फिर 16.6% यहाँ पर हो जाएगा 18.5% ग्रामी छेत में हो जाएगा यहाँ पर यह 4 करोड ठीक है न और 20.6% है सहरों में और कुल जन संक्या पर पूरस देखें तो 16.6% 18.5% बार्द पांच प्रतिशत है और कुल जन संक्या अगर देखें महिलां की तो महिलाएं कितनी है 16.7% है कुल जन संक्यागा 16.7% महिलाएं अनुसूचि जाती से बिलॉंग कर दी जिसमें 18.4 परज़िशत महिलाएं कहां रह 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 रहीं है ग्रामी छेत में और सहरों में 12.7 परज़िशत ठीक है तो यह दिया गया है सीडूल कास्ट का फिर सीडूल ट्राइब्स देख लिए यहाँ पर कुल देखे तो आरे दिस्वमलो चार प्रतिशत महिलाए है और यह लगबागए एक साही है ग्यारा प्रतिशत ग्यार प्रतिशत और यहा पर भी लगबाग एक वृली है 2.7 प्रचत 2.9 प्रचत तो 2 के लगभग याद रख ले 2.5 से ज़्याद ही है तीनों में ठीक है इसके बाद जन्गर्णा की जो आरते गतिविदियों के आकड़े हैं इसको देख लीजिए जैसे कि कुल श्रमेक कितने हैं मुख्य श्रमेक सीमांत श्रमेक तो व्यक्तियों की संक्या कुल श्रमेक में देखे तो लगभग 48 करोड के आसपास हो जाएगी और ग्रामेट छेतर में यही 34 करोड है सहरी श्रमेक 402 करोड है और अगर पृतिशत में देखे श्रम सहागीटा तो 49.9 पृत सेंट याद रखें और यही ग्रामी चीट में जो घाएगा 53% कुल जो भी 53.3% 53 ग्रामी चीट में और स मुख्य स्रामिक लगवक 36 करोड के आसपास हैं पुरुष 27 करोड महिलाएं 8 करोड और अगर कुल प्रतिशयत में देखे तो 75.2 प्रतिशयत यहां 70.5 और 87.6 हो जाएगा और अगर कुल पुरुष देखे तो 82.3 प्रतिशयत हो जाएगा कुल महिलाएं 59.6 परसेंट हैं 69.6 प महिलाएं 40.456 प्रतिशयत हो जाएं देखे, तो 85.9, 5 Bye लगा का कुल अगर मम ईका रूक तर परसेंट हैं 30.4 प्रतिशयत और अगर यह पुरुषों देखे तो पुरुषू कितने हो हो जाएंगे 77 पृतिशत और 21.5 ग्रामी छेत में 9.5 सहरी छेत्र में और महिला है 44.4 पृतिशत ग्रामी छेत्र में और 25 सहरी छेत्र में यह सीमांत श्रमिकों का दिया है 11 करोड़ और 10 करोड़ और लगभग यह इता दिया गए 1 करोड़ हो जाएंगे सहरी छेत्र में पृतिश और महिला में तो 5 4 6 5 जी हो जाएगा आकड़ा पिर स्यमांत स्वर्म पृतिश्रमिक तेंसे चैवाँ तक काम करते हैं वह हो जाएंगे लगभग व्यक्ति लेक्शेत में 250 सहरी चेत्र में और कुल पुरुस देखें तो 82,7 और कुल महिलाएं देखें तो 80% हो जाएंगे 80% के करीब फिर सीवांत श्रमिक जो 3 मां से कम समय तक के लिए श्रमिक करते हैं तो ये कुल हो जाएंगे 2 करोड और 1 करोड जिसमें ग्रामी शेतर में है 24,36,189 सहरी शेतर में है खरी 1 कραड ब्रीवास करीब जाएंगे 8,26, inspda को से कम समय तक करतो में ऑर 1 करोड के करीब पुरुस है जिसमें और महिलाएंगे 6,59,000 योन जो 12,00,لف करीब सहरी शेतर में है और महलाई भी एक करोड है जिसमें लगभग ग्रामी छेतर से जादा है और सिर्फ 9 लाक के करीब ही सहरी छेतर की महलाई आती है जो कि लगभग 3 महा से कम श्रम करती है और प्रतिचत में देखें तो ये हो जाएगा आतारल समलो 7 प्रतिचत ग्रामी छेतर प्रतिचत में 19.3 प्रतिचत सहरी छेतर में 14.8 प्रतिचत और यहीं पर अगर पुरुसका रेकित तो 17.3, 17.8, 14.4 ये ग्रामी जो शेहरी का हो गया फिर 20 प्रतिचत में हिलाए है जो कि 3 महा से कम समय तक काम करती है और 20.6 हो जाएगा पंदर संवलो चार पिर्षट हो जाएगा सहरी चेत में इसके बाद किल कुल कृशक भारत में किते हैं 11 करोड के आसपास मतलब किर्षक जन संक्या भारत में अच्छी खासी है और इसमें गरामी चेत में ही जादा है 11 करोड 49,497,498,497,498,498,498,498,497,498,498,498,498,498,49 सहरी चेत के हैं और अगर पुरस में देखें तो 24 परस्वेश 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 प्रिशोत हुजाएं ग्रामी सब्सक्राइब महिलाएं ज़्यादा हो जाएंगी अपर गुल महिलाएं 41 thànhिहां जिसमें जदा प्रिशद महिलाओं का है 80.05 प्रिशद और 9 प्रिशद सैरी छहत्वित में महिलाएं जो खी करशी श्रमें के इसके पाद क्छुल औड्योग में कितने थे 2011 की जनकरणा के कॉर्डिंग, तो एक करूर के आसपास थे जिसमें ग्रामी छेत में जादा थे, सहरी छेत में 63 लाग, और कुल में 3.8 परिशत कुल जन संक्या का, औद्यों के हैं, तो कुल जन संक्या में कितना परिश्यत ये जरूर रखना है 3.8 प्रिश्वत है जिसमें गाउं में 3.4 है सहरी चेतर में जादा है इसमें 4.8 क्योंकि उद्यूख सहरों में ही जादा लगाए गाए गाए फिर 2.9 प्रिश्वत हो जाएंगे पुरूस 5.7 प्रिश्वत महला हो जाएंगी अब यहां पर 2.6 की 11 करोड सहरी चेतर में हो जाएंगे ठीक है अन्यस्रम एक दियेगा है जो और कोई श्रम करते हैं तो यहां पर 40 प्रिश्वत कुल हो गया कुल जट संख्या का 16.6 प्रिश्वत जिसमें गाउं में हो गया 24.3 प्रिश्वत सहरी चेतर में हो गया 86.9 प्रिश्वत और ऐसी ह ही महलाएं सहरी चेत्र में हो जाएंगी और प्रतिशत में यह ज्यादा हो जाएगा सहरों में ठीक जिप साथ जोड़े रहे हैं चल को सब्सक्राइब जरू कर दें वीडियो को लाइक भी कर दें मोर अपडेट के लिए टेलीग्राम गृप जोइन कर सकते हैं लिंक की डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी और स्टडी फोर सेवल सर्विसेस के पेड वैचिस जोइन करना चाहते हैं तो ड डिस्क्रिप्शन में दीकर देडियल को फॉलू कर सकते हैं थैंक यू फो वाचिंग इस वीडियो थैंक यू सो मच